नमस्कार, स्वागत है झारखंड की फटाफट ताजा बड़ी खबरों में। पहली बड़ी खबर, लोकसभा चुनाव के तीसरे चरण में 60 प्रतिशत से अधिक मतदान। देश में लोकसभा चुनाव के तीसरे चरण का मतदान 7 मई को संपन्न हुआ। बता दें कि कुल तिरानबे निर्वाचन क्षेत्रों में मतदान हुआ। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अहमदाबाद में अपना वोट डाला। बता दें कि इस बीच पश्चिम बंगाल के जंगीपुर में मतदान के दौरान एक मतदान केंद्र पर टीएमसी के एक बूथ अध्यक्ष की भाजपा उम्मीदवार धनंजय घोष से झड़प हो गई। पश्चिम बंगाल की चार लोकसभा सीट पर तीसरे चरण में मतदान संपन्न हुआ। इस बीच बताया गया है कि निर्वाचन, जी हां, मुख्य निर्वाचन अधिकारी के सामने अभी तक एक सौ बयासी शिकायतें दर्ज की गई। बता दें कि तीसरे चरण में गोवा की दो सीटें, गुजरात की 25 सीटें, छत्तीसगढ़ की सात सीटें और कर्नाटक की 14 सीटों पर मुकाबला होगा। रांची संसदीय क्षेत्र के लिए स्क्रूटनी की प्रक्रिया मंगलवार को हुई संपन्न। झारखंड की राजधानी रांची के संसदीय यहाँ क्षेत्र के लिए स्क्रूटनी की प्रक्रिया मंगलवार को खत्म हुई। बता दें कि समाहरणालय ब्लॉक स्थित कमरा संख्या 207 में उम्मीदवारों और उनके प्रस्तावकों की उपस्थिति में रांची संसदीय क्षेत्र के निर्वाची पदाधिकारी के जरिए बारी बारी से सभी 33 उम्मीदवारों के नाम निर्देशन पत्रों की स्क्रूटनी की गई है। बता दें कि इस दौरान छह नामांकन, जी हां, छह उम्मीदवारों के नामांकन को अस्वीकृत कर दिया गया है। स्क्रूटनी के दौरान छह उम्मीदवारों के नामांकन में त्रुटि पाई गई, जिसके बाद उनका नामांकन रिजेक्ट कर दिया गया। इंडियन नेवी में होने जा रही है कई पदों पर अग्निवीर भर्ती। भारतीय नौसेना ने अग्निवीर के पद पर भर्ती के लिए एक अधिसूचना जारी की है, जिसके लिए उम्मीदवार जल्द ही आवेदन कर सकेंगे। इस भर्ती अभियान के लिए आवेदन करने वाले अविवाहित उम्मीदवारों को बारहवीं उत्तीर्ण होना चाहिए। साथ ही इन पदों पर उम्मीदवारों का चयन दो चरणों में किया जाएगा। आवेदन करने के लिए उम्मीदवार आधिकारिक site Agniveer dot C D A C पर, जी हाँ, C D A C dot I N पर जा सकते हैं। आवेदन प्रक्रिया तेरह मई से शुरू होगी, जबकि आवेदन करने की अंतिम तिथि सत्ताईस मई 2024 है। बता दें कि इस अभियान के लिए आवेदन करने वाले उम्मीदवारों को किसी भी मान्यता प्राप्त संस्थान से गणित और भौतिकी विषय में 50 प्रतिशत अंकों के साथ बारहवीं उत्तीर्ण होना चाहिए। जिन छात्रों का रिजल्ट अभी तक उपलब्ध नहीं हुआ है, वे भी इस भर्ती अभियान के लिए आवेदन के पात्र हैं।
बता दें कि आवेदकों का जन्म 1 नवंबर 2003 से 30 अप्रैल 2007 के बीच होनी चाहिए। बता दें कि इन भर्ती, जी हाँ, इन पदों पर उम्मीदवारों का चयन दो चरणों के आधार पर किया जाएगा। प्रथम चरण में उम्मीदवारों की शॉर्ट लिस्टिंग की जाएगी, वहीं अगले चरण में उम्मीदवारों का physical fitness test, written exam और मेडिकल एग्जाम होगा। झारखंड में नकदी मिलने का मामला, ईडी ने मंत्री के निजी सचिव और घरेलू सहायक को किया गिरफ्तार। प्रवर्तन निदेशालय यानी ईडी ने एक फ्लैट से 32 करोड़ रुपए से अधिक नकदी बरामद करने के मामले में झारखंड सरकार के मंत्री आलमगीर आलम के निजी सचिव संजीव लाल और उनके घरेलू सहायक को मंगलवार को गिरफ्तार कर लिया है। मीडिया की खबरों को माने तो एजेंसी ने झारखंड के पाँच स्थानों पर नए सिरे से तलाशी भी ली और संजीव कुमार नाम के ठेकेदार से डेढ़ करोड़ रुपए जब्त किए हैं। खबरों को माने तो पिछले दो दिनों में कुल छत्तीस दशमलव सात पाँच करोड़ रुपए बरामद किए जा चुके हैं। बताया गया है कि लाल और उनके घरेलू सहायक जहांगीर आलम से रात भर पूछताछ करने के बाद दोनों को धन शोधन निवारण अधिनियम यानी पीएमएलए के प्रावधानों के तहत हिरासत में ले लिया गया है। केंद्रीय एजेंसी ने गाड़ीखाना चौक स्थित फ्लैट से 32 करोड़ रुपए से अधिक की नकदी बरामद की और कुछ अन्य परिसरों में भी तलाशी के दौरान तीन करोड़ रुपए नकद बरामद किए गए। सीबीएसई रिजल्ट जारी होने के इस दिन से कर सकेंगे नंबर वेरिफिकेशन। कक्षा दसवीं और बारहवीं के रिजल्ट जारी होने से पहले ही सीबीएसई बोर्ड ने आंसर शीट की फोटोकॉपी, नंबरों के वेरिफिकेशन और उत्तरों के रिवैल्यूएशन के लिए शेड्यूल जारी किया है। इसके अनुसार नंबरों का वेरिफिकेशन रिजल्ट जारी होने के चौथे दिन से शुरू होगा। बोर्ड ने कहा कि समय सीमा पूरा होने के बाद सीबीएसई बोर्ड रिजल्ट संबंधी गतिविधियों के किसी भी अनुरोध पर विचार नहीं किया जाएगा। बता दें कि सीबीएसई कक्षा दसवीं बारहवीं के रिजल्ट 20 मई के बाद घोषित होने की संभावना है। सीबीएसई ने पाया कि कुछ छात्रों और अभिभावकों ने अंतिम तारीख के बाद रिजल्ट वेरिफिकेशन के लिए एक से अधिक बार बोर्ड से संपर्क किया, जो एग्जाम सेफ्टी प्रोटोकॉल का उल्लंघन है। ये गतिविधियां समयबद्ध हैं और केवल ऑनलाइन ही उपलब्ध हैं, इसलिए इसकी जानकारी पहले से ही दी गई है। बोर्ड ने एक आधिकारिक नोटिस में कहा, माता-पिता, छात्रों, स्कूलों को कार्यक्रम के बारे में पहले से सूचित किया जा रहा है ताकि ज़रूरत पड़ने पर वे सीबीएसई द्वारा जारी निर्देशों के अनुसार इन सुविधाओं का लाभ उठा सकें।
साइबर घटनाओं से निपटने के लिए जेमिनी एआई का उपयोग करेगा गूगल। उद्यमों को साइबर घटनाओं से बचाने के लिए गूगल ने मंगलवार को एक नया थ्रेट इंटेलिजेंस सॉल्यूशन लॉन्च किया, जो जेमिनी एआई द्वारा संचालित है। गूगल थ्रेट इंटेलिजेंस एआई संचालित जेमिनी खतरे की खुफिया जानकारी के लिए कन्वर्स, जी हाँ, कन्वर्सेशनल सर्च प्रदान करता है, जिससे कस्टमर्स को इनसाइट्स प्राप्त करने और स्वयं को पहले से कहीं अधिक तेज़ी से खतरों से बचाने में हेल्प मिलती है। अल्फ़ाबेट और गूगल के सीईओ सुंदर पिचाई ने एक्स पर पोस्ट किया, हम साइबर सिक्योरिटी प्रोफेशनल्स को वैश्विक खतरों की बेहतर विजिबिलिटी प्राप्त करने में मदद करने के लिए गूगल क्लाउड से गूगल थ्रेट इंटेलिजेंस लॉन्च कर रहे हैं। उन्होंने कहा, यह जेमिनी की एडवांस एआई क्षमताओं, साथ ही मैंडिएंट और वायरस टोटल की इनसाइट्स का उपयोग करता है। कंपनी ने कहा कि वह चार बिलियन डिवाइस और डेढ़ बिलियन ईमेल अकाउंट्स की सुरक्षा करती है और हर दिन 100 मिलियन फिशिंग प्रयास को रोकती है। अब जेमिनी डेढ़ प्रो को गूगल में नौकरी इंटेलिजेंस के साथ एकीकृत किया गया है ताकि यह मैलवेयर से निपटने में सिक्योरिटी प्रोफेशनल्स की सहायता कर सके।
थ्रेट पाने का सुनहरा मौका, सब इंस्पेक्टर के चार सौ बावन पदों पर निकली भर्ती। सरकारी नौकरी की।
इच्छा रखने वाले छात्रों के लिए बड़ी खबर सामने है। बता दें कि रेल मंत्रालय ने सब इंस्पेक्टर के पदों पर बम्पर भर्ती निकाली है। ऐसे में आवेदन जहाँ आवेदन करने की इच्छुक उम्मीदवार official website R P F dot Indian railways dot G O V dot I N पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। वहीं उम्मीदवारों को फॉर्म में करेक्शन करने का मौका 24 मई तक दिया जाएगा। ऐसे में आवेदन के इच्छुक अभ्यर्थियों के लिए यह एक सुनहरा मौका है। बता दें कि अगर आप भी रेलवे मंत्रालय के द्वारा जारी की गई सब इंस्पेक्टर यानी एग्जीक्यूटिव के पदों पर आवेदन करना चाहते हैं तो 14 मई 2024 तक आवेदन कर सकते हैं। आवेदन प्रक्रिया 15 अप्रैल 2024 से शुरू हो गई है। बता दें कि सब इंस्पेक्टर के चार सौ बावन पदों पर आवेदन मांगे गए हैं। नोट की तरह यूज होगा ई रुपया, आरबीआई ऑफलाइन लेन देन की कर रहा तैयारी। आने वाले समय में आप डिजिटल करेंसी को नोट की तरह इस्तेमाल कर सकेंगे। आरबीआई यानी भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर शक्तिकांत दास ने सोमवार को कहा कि लेन देन को अस्थायी रूप से हटाकर ई रुपये यानी केंद्रीय बैंक डिजिटल मुद्रा सीबीडीसी के जरिए लेन देन को ऐसा बनाया जा सकता है जिसका कोई रिकॉर्ड नहीं होगा। इससे यह कागजी मुद्रा के समकक्ष हो सकती है। उन्होंने कहा कि सीबीडीसी को ऑफलाइन ढंग से भी हस्तांतरण के लायक बनाने पर काम किया जा रहा है।
उन्होंने कहा कि नकदी की एक प्रमुख विशेषता यह है कि इसे काम करने के लिए नेटवर्क कनेक्टिविटी की ज़रूरत नहीं होती है। इसका मतलब है कि बिना इंटरनेट के भी डिजिटल रुपए का लेन देन कैश की तरह हो सकेगा। भारत अपने वित्तीय समावेशन लक्ष्यों में मदद के लिए प्रोग्रामेबिलिटी फीचर पेश करने के लिए सीबीडीसी को ऑफलाइन मोड में भी हस्तांतरित किए जाने लायक बनाने पर काम कर रहा है। वर्ष 2022 के अंत में सीबीडीसी की प्रायोगिक शुरुआत के बाद से ही इसका, जी हाँ, इसकी गोपनीयता को लेकर चिंताएँ रही हैं। कुछ लोगों का कहना है कि डिजिटल मुद्रा का इस्तेमाल किए जाने पर लेन देन का इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड दर्ज हो जाएगा, जबकि नकद लेन देन में एक गोपनीयता रहती है। लोकसभा चुनाव के तीसरे चरण में 60 प्रतिशत से अधिक मतदान। देश में लोकसभा चुनाव के तीसरे चरण का मतदान 7 मई को संपन्न हुआ। बता दें कि कुल तिरानबे निर्वाचन क्षेत्रों में मतदान हुआ। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अहमदाबाद में अपना वोट डाला। बता दें कि इस बीच पश्चिम बंगाल के जंगीपुर में मतदान के दौरान एक मतदान केंद्र पर टीएमसी के एक बूथ अध्यक्ष की भाजपा उम्मीदवार धनंजय घोष से झड़प हो गई। पश्चिम बंगाल की चार लोकसभा सीट पर तीसरे चरण में मतदान संपन्न हुआ। इस बीच बताया गया है कि निर्वाचन, जी हां, मुख्य निर्वाचन अधिकारी के सामने अभी तक एक सौ बयासी शिकायतें दर्ज की गई।